पार्ले जी बिस्किट की ये अनोखी रेसिपी आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होगी। इसे बनाना बिल्कुल आसान है और बिल्कुल नई रेसिपी है, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में डाल देते हैं घी। घी डालने के बाद जैसे ही घी हल्का गर्म होगा, आपको यहाँ पे बिस्किट डाल देने हैं। जितनी कैपेसिटी है पैन की, उस हिसाब से बिस्किट डाल दें, ताकि जो बिस्किट हैं वो अच्छे से फ्राई हो सके। एक साइड से बिस्किट फ्राई हो चुके हैं तो इन्हें पलट देते हैं और दूसरी तरफ़ से भी हल्का सा फ्राई हो जाने देते हैं। गैस को आपको लो ही रखना है बिस्किट को फ्राई करते वक्त, नहीं तो बिस्किट बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएँगी। और जैसे ही इन पर अच्छा सा कलर आ जाएगा, ब्राउन सा, उसके बाद इन्हें निकाल देते हैं। बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है इन्हें। बिस्किट घी को ज़्यादा एब्जॉर्व करते हैं तो इसलिए आप इन्हें घी में ही फ्राई करें। अगर आप तेल डालेंगे तो टेस्ट बिगड़ जाएगा, घी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैंने घी और डाल दिया है, ज़रूरत के हिसाब से आप घी और डाल सकते हैं और बिस्किट को अच्छे से फ्राई कर लें। दो पैकेट मैंने बिस्किट के फ्राई कर लिए हैं, अब इन्हें क्या करते हैं, क्रश कर लेंगे। तो उसके लिए पहले इन्हें हल्का सा ठंडा हो जाने दें। जैसे ही बिस्किट हल्के ठंडे हो जाएँगे उसके बाद इन्हें आप क्रश कर लें। तो बिस्किट को हमें दरदरा सा क्रश कर देना है। आप चाहें तो हाथों से भी इसे क्रश कर सकते हैं या मिक्सी में डाल रहे हैं तो पल्स पे आप ग्राइंड कर सकते हैं, बिल्कुल इसका चूरा बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा आपको बारीक नहीं करने की ज़रूरत है, इस तरह का आप दरदरा सा चूरा बना के तैयार कर लें बिस्किट का। ये देखिए इस तरीके से। तो बिस्किट का चूरा तैयार हो चुका है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप में। अब सेम पैन में ही हम क्या करते हैं, थोड़ी सी चीनी डाल देते हैं, वन फोर्थ कप जितनी जितनी आपने चीनी ली है उसी के हिसाब से आप पानी डाल लें। जितनी चीनी है उतना ही मैंने पानी ले लिया है। चीनी जैसे ही इसमें मेल्ट हो जाएगी उसके बाद हम इसमें मिल्क पाउडर डाल देंगे। ध्यान रखें आपको मिल्क पाउडर ही डालना है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं, सिर्फ चीनी और पानी से भी तैयार कर सकते हैं। तो अच्छे से मिल्क पाउडर को इस चीनी के घोल में मिला देते हैं। चीनी आपको ज़्यादा डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो बिस्किट हैं वो भी मीठे होते हैं और ये मिल्क पाउडर भी हल्का सा स्वीट होता है, तो इसलिए चीनी आप कम ही डालें। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि चीनी डालने से जो है ये हम रेसिपी बना रहे हैं वो बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल बैलेंस ये रेसिपी तैयार होगी, जब आप खाएंगे तब आपको पता चलेगा। तो अच्छे से इसे मिक्स कर देते हैं। बिस्किट को आपको अच्छे से मिक्स कर देना है इसमें। ये देखिए बिस्किट भी काफ़ी लिक्विड से हो गए हैं, काफ़ी स्टिकी हो गए हैं इस टाइम पे। अच्छे से आपको इनको मिला देना है, अच्छे से चला देना है। तो आप देख सकते हैं बिस्किट इसमें अच्छे से पक चुके हैं। बस कुछ ही सेकंड्स लगेंगे इसे मिक्स करने के बाद, ये प्रोसेस करने में। उसके बाद आप इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं अपने पसंद के, जो आपको पसंद हो, और अच्छे से मिला दें। इस स्टेज पे आपको ये बिल्कुल हलवे जैसा दिखेगा, जैसे हलवा हो जाता है, और आपको इसमें से ऑयल भी दिखने लगेगा जैसे हलवे में से दिखता है। तो आप समझ जाएं कि हमारा ये जो मिक्स है तैयार हो चुका है। गैस को हमें ऑफ़ कर देना है और इसे ठंडा कर देना है। तो एक बोल में ट्रांसफ़र कर दें ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। तो फटाफट से इसे हम ठंडा हो जाने देते हैं, या इतना ठंडा कर लें जिससे कि आप इसे छू सकें। और ठंडा हो जाने के बाद हम इसकी रेसिपी तैयार करेंगे।
तो इसे मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया है और ठंडा होने के बाद आप इसे हाथों में लें। अब आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी बना सकते हैं या इस तरह के लड्डू बना सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से लड्डू बनाना बहुत ही आसान है और छोटे साइज़ के लड्डू बनाएं थोड़ा। ये देखिए, तो पार्ले जी बिस्किट के लड्डू आप इस तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। सेम इसी तरह से सारे हमें लड्डू तैयार करने हैं। देखने में ये बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग तो नहीं लग रहे हैं, लेकिन यकीन मानिए इनका जो टेस्ट है ना, वो वाकई ही आपको हैरान कर देगा। बहुत ही माउथ मेल्टिंग रेसिपी है, मतलब बहुत ही माउथ मेल्टिंग मिठाई है ये, मुंह में जाते ही जैसे घुल जाती है और घी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें और मीठा भी एकदम परफेक्ट है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को, आपको भी बहुत पसंद आएगी। बस इस बात का ध्यान रखें कि आपको ये मिठाई घी में ही बनानी है। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।